नमस्कार, मैं Praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आप chsl के एस्पिरेंट हैं या mts के एस्पिरेंट हैं और आपको अभी तक जॉब नहीं मिली है, आप काफ़ी टाइम से प्रिपरेशन कर रहे हैं या आपने नई नई प्रिपरेशन करना स्टार्ट की है, तो आपके लिए इस वीडियो में काफ़ी बड़ा मैसेज है जो मैं आपको देने वाला हूं। अगर आपने इन चीज़ों को फॉलो किया तो डेफिनेटली इस बार आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और अगर आपने इस बार 2021-22 की वैकेंसी में सिलेक्शन नहीं ले पाया तो आपको पता है कि इसके बाद सीटी के थ्रू सारे एग्ज़ाम होंगे और सीटी में क्या पैटर्न रहेगा, सिलेबस चेंज होगा या नहीं होगा, तो वो सारी कठिनाइयाँ आपके सामने आएंगी। तो इस बार आपको सिलेक्शन लेना ही लेना है, चाहे आप chsl में 2018 में आपने ट्राई किया हो, आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, या chsl 2019 में ट्राई किया, 2020 में ट्राई किया, कभी अच्छे नंबर नहीं आया या सिलेक्शन नहीं हो पाया, या mts वाले बच्चे जिनका सिलेक्शन 2019 में नहीं हो पाया, 2020 में नहीं हो पाया, 2020 में उनके अच्छे मार्क्स नहीं है, तो उन सभी जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए वीडियो है। उसके अलावा जो नए बच्चे जिन्होंने chsl और mts में अप्लाई किया है उन सभी के लिए वीडियो है। देखिए, आपको सेलेक्टेड और एक सही डायरेक्शन में प्रिपरेशन करने की ज़रूरत है। सबसे पहली चीज़ तो ये सोच लीजिए कि आपको सिलेक्शन लेना ही लेना है इस बार। अब सीजीएल को मैंने इसलिए नहीं ऐड किया क्योंकि सीजीएल के एग्ज़ाम में अब बहुत कम टाइम बचा हुआ है, तो अब जो होना है वो हो चुका है। लेकिन chsl exam और mts exam, ये दो ऐसे एग्ज़ाम हैं जिन पे अभी भी अगर आपने एक राइट डायरेक्शन में काम किया तो इन एग्ज़ाम में आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अगर आप 120 अभी नंबर ला रहे हैं तो अगर आपको सही गाइडेंस मिल जाए तो यही नंबर आपके 150 या उससे ऊपर जा सकते हैं। तो आप सभी एस्पिरेंट से बस यही कहना चाहता हूँ, देखिए mts की इस बार वैकेंसी 10,000 से प्लस होंगी, ठीक है, और chsl की वैकेंसी में आप सभी ने फॉर्म फिलअप कर दिया है। तो आपको करना क्या है, एक सही डायरेक्शन में आपको काम करने की ज़रूरत है और इस बार सिलेक्शन ले लीजिए, नहीं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आपको हो जाएगी। तो सिलेक्शन लेना ही लेना है। अब किस तरीके से आप एक सही डायरेक्शन में काम करेंगे, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब यहाँ पे सबसे ज़रूरी ये है कि आपको क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि क्या आपको नहीं पढ़ना है। तो इन्हीं सभी प्रॉब्लम को देखते हुए मैं आपके लिए इस चैनल पे बहुत जल्द एक दो दिन के अंदर क्रैश कोर्स आपके लिए लाने वाला हूं, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट चलेगा। और हमारा जो टारगेट है वो chsl और mts exam है। चाहे आप काफ़ी टाइम से प्रिपरेशन कर रहे हो या आपने नई नई प्रिपरेशन स्टार्ट करना स्टार्ट किया हो, तो हमारा जो टारगेट है वो chsl और mts exam को फोड़ना है। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप अगर ईमानदारी से मेहनत करेंगे और एक सही डायरेक्शन में काम करेंगे, जो जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा उन चीज़ों को फॉलो करेंगे, तो डेफिनेटली आप एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे। और ऐसा नहीं है mts में जिस बच्चे ने अप्लाई किया है वो chsl में भी उसने अप्लाई किया होगा और जो chsl में अप्लाई किया है वो mts में भी अप्लाई करेगा, ठीक है। तो आपको कोई ना कोई एक जॉब लेनी, पहले जॉब के बारे में सोचिए, फिर अगर मान लेते हैं छोटी जॉब मिल जाती है तो फिर बाद में आपके पास ऑप्शन रहते हैं। जब आपको एक बार जॉब मिल जाती है तो फिर नई जॉब पाना आसान रहता है, क्योंकि फिर आपके ऊपर प्रेशर नहीं रहता और आप इजीली जॉब निकाल देते हैं। तो इसी के लिए मैं कंप्लीट आपके लिए क्रैश कोर्स लेके आ रहा हूँ एक दो दिन में। उस कोर्स की क्या डिटेल रहेगी सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा, किस टाइम से क्लासेस चलेंगी, किस तरीके से मैं आपको गाइड करूंगा, कौन-कौन सी बुक आपको पढ़नी है, सारा कुछ आपको बताने वाला हूं। तो बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस बार बहुत ही डेडिकेशन के साथ आपको काम करना है और मैं आपकी प्रिपरेशंस को आपकी मंजिल तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करूंगा। इसके लिए आपको करना क्या है, इस चैनल पे बने रहिए, इस चैनल पे आपकी कंप्लीट मदद की जाएगी। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि ज़्यादातर जो बच्चे हैं उन तक ये वीडियो पहुंच सके और उनको फ्री क्लासेस का फ़ायदा मिल सके। तो बस मैंने अपना काम कर दिया, आपको अपना काम करना है और बहुत जल्द हम लोग एक दो दिन के अंदर क्लासेस को स्टार्ट करने वाले हैं। तो मेरी तरफ से आप सभी को ऑल द बेस्ट. तो उम्मीद करता हूँ कि जो बातें मैं आपको समझाना चाहता था वो आप समझ पाए होंगे। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।